नमस्ते, मैं चंद्रशेखर आप सभी को मैं अपने चैनल Diligent Academy में स्वागत करता हूं। हम लोग algebra स्टार्ट किए थे जिसमें हम लोग का पांच क्लास हो चुका है, आज हम लोग का छठा क्लास है। पिछले पांच क्लास में हम लोगों ने बहुत सारे बेहतरीन कंसेप्ट सीखे और उस पर क्वेश्चन प्रैक्टिस किए। आज के क्लास में हम लोग कुछ और बेहतरीन कंसेप्ट सीखने वाले हैं और उस पर क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे। चलिए हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको सबसे पहले लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। हमारा क्वेश्चन दिया कि यदि x माइनस ए स्क्वायर बटा b square plus c square plus x minus b square बटा c square plus a square plus x minus c square बटा a square plus b square equal to three, तो हमसे x का वैल्यू पूछ रहा है। देखिए हम क्या करते हैं इस क्वेश्चन में, ए बी सी को हम इक्वल मान लेते हैं, यानी हम मान लेते हैं a equal to b equal to c। अब देखिए हम क्या करते हैं, यहाँ b और c के जगह भी हम a पुट कर लेते हैं, b और c के जगह भी हम a पुट कर लेते हैं, यानी ये हमारा हो जाएगा x माइनस ए स्क्वायर बटा ये हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस का ए स्क्वायर प्लस ये हमारा क्या हो जाएगा x माइनस ए स्क्वायर बटा a square plus a square, यानी हमने c के जगह भी a पुट कर लिया। अब देखिए ये हमारा क्या हो जाएगा x माइनस ए स्क्वायर बटा a square plus a square equal to three. अब देखिए ये जो तीनों है, ये तीनों क्या है आपस में बराबर है, ये तीनों आपस में बराबर है, तो हम यहां से क्या लिख सकते हैं, हम यहां से लिख सकते हैं थ्री इंटू ये हमारा क्या हो जाएगा x माइनस ए स्क्वायर बटा ये क्या हो जाएगा two a square equal to three. अब देखिए हम थ्री से थ्री काट सकते हैं, थ्री से थ्री को काट काट सकते हैं, यानी ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा x minus a square equal to two a square. अब देखिए ए स्क्वायर को माइनस का ए स्क्वायर है, अगर हम इस साइड लेके आएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा x equal to two a square plus का ए स्क्वायर, यानी हमारा x क्या निकल के आ गया थ्री ए स्क्वायर। अब देखिए हमें ऑप्शन में ऐसा कहीं ऑप्शन नहीं दिया हुआ है x का मान। अब देखिए हम इसके जगह क्या लिख सकते हैं, हमारा जो है ए बी सी जो है इक्वल है, यानी हम इसको ये लिख सकते हैं a square plus a square plus a square.
ए बी सी जो है आपस में इक्वल है, यानी हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं A square plus B square plus C square. अब देखिए हमें ऑप्शन में ये चीज़ दिया हुआ है, हमें ऑप्शन में दिया हुआ है कि A square plus B square plus C square, यानी हमारा एक्स का वैल्यू क्या निकल के आ गया, A square plus B square plus C square. चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है कि x माइनस ए स्क्वायर बटा B square plus C square plus x minus B square बटा C square plus A square plus x minus C square बटा A square plus B square equal to three. तो हमसे एक्स का वैल्यू पूछ रहा है। देखिए हमने क्या किया, हमने जो है इस इक्वेशन में ए बी और सी को इक्वल पुट कर लिया, यानी ए बराबर बी बराबर सी। अब देखिए जहां बी है वहां भी हमने ए पुट कर लिया, जहां सी है वहां भी हमने ए पुट कर लिया, यहाँ हमारा बी है हमने ए पुट कर लिया, सी के जगह ए पुट कर लिया, यहाँ भी हमने सी के जगह ए पुट कर लिया, बी के जगह ए पुट कर लिया। अब देखिए ये जो तीनों हैं, ये तीनों क्या है आपस में इक्वल है, यानी x माइनस ए स्क्वायर बटा ए स्क्वायर प्लस का ए स्क्वायर, ये तीनों है, यानी हम इसे क्या लिख सकते हैं, three into x minus A square बटा A square plus A square जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, two A square equal to हमारा क्या हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। यहाँ से थ्री से थ्री हमारा कट गया। अब हमने यहाँ से क्रॉस गुना कर लिया, यानी हमारा क्या हो जाएगा, x minus A square equal to two A square. यहाँ से हमारा एक्स क्या निकल के आ जाएगा, माइनस का ए स्क्वायर है, अगर हम उस साइड ले जाएंगे तो हमारा प्लस का ए स्क्वायर हो जाएगा, यानी हमारा एक्स क्या निकल के आ जाएगा, थ्री ए स्क्वायर। अब देखिए हमें ऑप्शन में एक्स का वैल्यू ऐसा कहीं नहीं दिया हुआ, लेकिन हम इसे क्या लिख सकते हैं, थ्री ए स्क्वायर को हम लिख सकते हैं x equal to A square plus A square plus A square. अब हमने a equal to B equal to C मान के रखा है, यानी हम इसे ये भी लिख सकते हैं A square plus B square plus C square लिख सकते हैं। अब देखिए हमें ऑप्शन में ये चीज़ दिया हुआ है, यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, एक्स का वैल्यू जो निकल के आ गया A square plus B square plus C square निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है कि x plus A square plus two C square बटा b plus c plus x plus B square plus two A square बटा c plus a plus x plus C square plus two B square बटा a plus b equal to zero. तो हमसे x का वैल्यू पूछ रहा है। देखिए हम क्या करते हैं, हम जो है इस इक्वेशन में a equal to b equal to c मान लेते हैं। हम इस इक्वेशन में a equal to b equal to c मान लेते हैं। अब देखिए जहां जहां हमारा b और c है वहां हम a पुट करेंगे, यानी ये तीनों जो है तीनों क्या होगा आपस में बराबर होगा, यानी हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, हम इसे ऐसे लिख सकते हैं थ्री इंटू, हम इसे क्या लिख लेंगे, x plus A square plus two A square बट्टा ये हमारा क्या हो जाएगा, ए प्लस ए हो जाएगा। हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब देखिए अगर हम क्रॉस गुना कर लेंगे, यहां से यहां से हम क्रॉस गुना कर लेंगे, यानी क्या हो जाएगा हमारा, ये हमारा हो जाएगा थ्री गुने ये हमारा क्या हो जाएगा, x plus three a square. ये हम अगर क्रॉस गुना करेंगे यानी जीरो में टू ए से गुना करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब देखिए हम जीरो में तीन से भाग देंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यानी हम इसे लिख सकते हैं x plus three a square equal to zero. यानी यहाँ से हमारा x इक्वल टू क्या निकल के आ जाएगा, माइनस थ्री ए स्क्वायर। अब देखिए x का वैल्यू जो है हमारा क्या निकल के आ गया, माइनस थ्री ए स्क्वायर निकल के आ गया। यानी हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं x equal to minus a square minus a square minus a square. अब देखिए हम यहाँ से अगर माइनस कॉमन ले लें, हम यहाँ से माइनस कॉमन ले लें तो हमारा क्या हो जाएगा, a square plus a square plus a square. अब देखिए हमने क्या मान के रखा था, a equal to b equal to c, यानी हम a के जगह b लिख सकते हैं और यहाँ भी a के जगह हम c लिख सकते हैं। यानी हमारा क्या हो जाएगा, minus a square plus b square plus c square. हमारा क्या हो गया, minus a square plus b square plus c square. देखिए हमारा ऑप्शन कौन सा दिया हुआ है, हमारा ऑप्शन जो है बी दिया हुआ है, यानी हमारा x का वैल्यू क्या निकल के आ गया, minus a square plus b square plus c square. चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है कि x plus a square plus two c square बटा b plus c plus x plus b square plus two a square बटा c plus a plus x plus c square plus two b square बटा a plus b equal to zero. तो हमसे x का वैल्यू पूछ रहा है, तो हमने क्या किया, इस इक्वेशन में a equal to b equal to c मान लिया। अब देखिए यहाँ हम अगर c के जगह a पुट कर लें, यहाँ b के जगह a पुट कर लें, c के जगह a पुट कर लें, इसमें भी हम b के जगह a पुट कर लें, c के जगह a पुट कर लें, इसमें भी हम c के जगह a पुट कर लें और b के जगह a पुट कर लें, यानी ये तीनों आपस में क्या होगा, हमारा बराबर होगा। तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं थ्री इंटू ये हमारा क्या है x प्लस ए स्क्वायर, हमने c के जगह लिख लिया a, यानी ये हमारा क्या हो जाएगा टू ए स्क्वायर, हमने b और c के जगह a लिख लिया, यानी a plus b equal to zero. हम ऐसे लिख सकते हैं, ये तीनों जो है आपस में अगर बराबर होगा तो हम इसे थ्री इंटू करके लिख सकते हैं। अब देखिए हम यहाँ क्रॉस गुना करेंगे, यानी ये हमारा नीचे क्या है टू ए है, अगर हम जीरो में गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, यानी three into x x plus हम a square plus two a square add करेंगे कितना हो जाएगा थ्री ए स्क्वायर। अब देखिए अगर हम जीरो में तीन से भाग देंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, यानी यहाँ से हमारा क्या हो गया x plus three a square equal to zero. अब देखिए x इक्वल टू हमारा क्या निकल के आ जाएगा माइनस ए स्क्वायर।
देखिए हमारा x जो है क्या निकल के आएगा, माइनस थ्री ए स्क्वायर, जो हमें कहीं ऑप्शन में नहीं दिया हुआ। तो देखिए हम इसे कैसे लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं x equal to minus A square minus A square minus A square. अब हम यहाँ से माइनस कॉमन लेंगे, यानी ब्रैकेट के अंदर हमारा क्या हो जाएगा, A square plus A square plus A square. अब देखिए हमने क्या मान के रखा था, a equal to B equal to C, यानी हम इस ए एक ए के जगह हम बी पुट कर सकते हैं, एक ए के जगह हम सी पुट कर सकते हैं, यानी हमारा क्या हो गया, माइनस ब्रैकेट के अंदर A square plus B square plus C square. हमारा कौन सा ऑप्शन सही होगा, बी ऑप्शन सही होगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया कि x माइनस ए स्क्वायर बटा b plus C plus x minus B square बटा c plus A plus x minus C square बटा a plus B equal to four into A plus B plus C. तो हमसे x का वैल्यू पूछ रहा है। देखिए हम क्या करते हैं, इस इक्वेशन में a equal to B equal to C मान लेते हैं। हम जो है इस इक्वेशन में a equal to B equal to C मान लेते हैं। अब देखिए यहाँ हम b के जगह a पुट कर लेते हैं, c के जगह भी a पुट कर लेते हैं, यहाँ भी हम b के जगह a पुट कर लेते हैं, c के जगह a पुट कर लेते हैं, इसमें भी हम b के, सी के जगह a पुट कर लेंगे, b के जगह a पुट कर लेंगे। यानी ये तीनों क्या होगा, ये तीनों जो हो जाएगा x माइनस ए स्क्वायर बटा a प्लस ए हो जाएगा ये तीनों। यानी हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं three into x minus A square बटा ए प्लस ए लिख सकते हैं, इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा, four into A plus A plus A लिख सकते हैं। अब देखिए हम यहां से three into x minus A square बटा टू ए इक्वल टू हम इसे क्या लिख सकते हैं, अगर हम इसे ऐड करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, a plus A plus A यानी थ्री ए हो जाएगा। हम इसमें फोर से गुना करेंगे क्या हो जाएगा, ट्वेल्व ए। अब देखिए हम इस थ्री से काट लेते हैं इसे, यानी ये फोर बार में जाएगा, ये हमारा फोर बार में जाएगा। अब देखिए अगर हम यहाँ से क्रॉस गुना करेंगे, यहाँ से क्रॉस गुना करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, x minus A square equal to क्या हो जाएगा, x minus A square equal to, अगर टू ए से फोर ए में गुना करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, एट ए स्क्वायर। अब देखिए यहाँ से हमारा x का वैल्यू क्या निकल के आ जाएगा, x इक्वल टू, हम माइनस ए को उस साइड लेके जाएंगे तो हमारा प्लस का ए हो जाएगा, यानी eight A square plus A square, यानी हम इसे क्या लिख सकते हैं, nine A square. X equal to हमारा क्या निकल के आ गया, नाइन ए स्क्वायर। लेकिन देखिए हमें ऑप्शन में कहीं भी ऐसा हमें मान नहीं दिया हुआ है, तो देखिए हम इसे कैसे लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं x equal to three into A का होल स्क्वायर लिख सकते हैं।
X equal to three into A का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। अब देखिए ये हमारा क्या है, थ्री इंटू ए है, यानी थ्री ए है, थ्री ए है, यानी हम इसे ऐसे लिख सकते हैं a plus a plus a का होल स्क्वायर। अब देखिए हमने क्या मान के रखा था, a equal to b equal to c। तो देखिए एक ए के जगह हम एक ए के जगह ए बी पुट कर सकते हैं और एक ए के जगह सी पुट कर सकते हैं, यानी a plus b plus c का होल स्क्वायर। हमारा आंसर कौन सा निकल के आ गया, option number C, a plus b plus c का होल स्क्वायर। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, देखिए हमें क्वेश्चन में दिया हुआ कि x माइनस ए स्क्वायर बटा b plus c plus x minus b square बटा c plus a plus x minus c square बटा a plus b equal to four into a plus b plus c. तो हमसे x का वैल्यू पूछ रहा है। अब देखिए हमने क्या किया इस इक्वेशन में a equal to b equal to c मान लिया। अब देखिए हम b के जगह a पुट करेंगे, c के जगह भी a पुट करेंगे, यहाँ भी हम b के जगह a पुट करेंगे, c के जगह a पुट करेंगे, इसमें भी हम c के जगह a पुट करेंगे और b के जगह a पुट करेंगे, यानी ये तीनों जो है क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं three into x minus a square बटा a plus a equal to हमारा क्या हो जाएगा, फोर इंटू हमारा क्या है a plus b plus c, यानी b के जगह हमने a लिख लिया और c के जगह भी a लिख लिया। अब देखिए हम इसे सॉल्व करेंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा three into x minus a square बटा क्या हो जाएगा टू ए। अब ये देखिए हम इसे ऐड करेंगे a plus a plus a, ये हमारा क्या हो जाएगा थ्री ए हो जाएगा। थ्री ए में हम फोर से गुना करेंगे कितना हो गया ट्वेल्व ए हो गया। अब देखिए हम तीन से काटेंगे बारह को चार बार में जाएगा। अब हमने यहाँ से क्रॉस गुना कर लिया, यानी हमारा क्या निकल के आ जाएगा x minus a square equal to two a से हम फोर ए में गुना करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा एट ए स्क्वायर। अब देखिए यहाँ से x हमारा क्या निकल के आ जाएगा, माइनस का ए को अगर हम उस साइड लेके जाएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा प्लस का ए, यानी eight a square plus a square हो गया, यानी x इक्वल टू क्या निकल के आएगा नाइन ए स्क्वायर हो गया। लेकिन हमें ऑप्शन में ऐसा कहीं नहीं दिया हुआ है, तो हम इसे कैसे लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं ये हमारा नाइन ए स्क्वायर है, हम इसे क्या लिख सकते हैं थ्री इंटू ए का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। अब देखिए थ्री इंटू ए यानी हम इसे ऐसे लिख सकते हैं a plus a plus a का होल स्क्वायर। अब देखिए हमने क्या मान के रखा था a equal to b equal to c, तो हम एक ए को बी मान लेंगे और एक ए को सी मान लेंगे, यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया x equal to a plus b plus c का होल स्क्वायर, यानी ऑप्शन नंबर सी। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया कि x square plus y square equal to z plus one, z square plus x square equal to y plus one और z square plus y square equal to x plus one. तो हमसे पूछ रहा है कि x into y into z equal to क्या होगा। देखिए हम क्या करते हैं इस क्वेश्चन में, हम यहां मान लेते हैं x equal to y equal to z।
अब देखिए हम पहले इक्वेशन से, हम यहाँ पहले इक्वेशन से यहाँ पुट कर लेंगे, y के जगह भी हमने x पुट कर लिया और z के जगह भी x पुट कर लिया, तो हमारा क्या निकल के आ जाएगा, x square plus x square plus x plus one. ये हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा two x square minus x minus one equal to zero. ये जो हमारा एक बन गया द्विघात समीकरण बन गया। अब देखिए हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं, हम यहाँ से लिख सकते हैं two x square, two x square ये हमारा हो जाएगा प्लस टू एक्स, हम यहाँ लिख सकते हैं minus two x, minus two x ये हमारा हो जाएगा plus x minus one equal to क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब देखिए हम यहाँ से कॉमन लेंगे, यानी हम यहाँ से क्या कॉमन ले सकते हैं, टू एक्स ले सकते हैं कॉमन, अंदर क्या बच जाएगा एक्स माइनस वन। हम यहाँ से कॉमन क्या लेंगे, वन कॉमन लेंगे, ये हमारा क्या बच जाएगा x minus one equal to zero. अब देखिए हम इसमें से क्या कॉमन ले सकते हैं, हम यहाँ से कॉमन ले सकते हैं एक्स माइनस वन, अंदर क्या बच जाएगा, अंदर हमारा बच जाएगा एक्स माइनस वन हमने कॉमन ले लिया तो हमारा अंदर क्या बच जाएगा टू एक्स प्लस का वन इक्वल टू जीरो। अब देखिए यहां से हमारा x का दो वैल्यू निकल के आएगा, एक हमारा क्या निकल के आ जाएगा x इक्वल टू वन और दूसरा हमारा क्या निकल के आ जाएगा, हमारा जो है एक value x equal to one निकल के आ जाएगा और दूसरा हमारा क्या निकल के आ जाएगा two x plus one equal to zero रखेंगे तो हमारा वन उस साइड जाएगा तो यानी माइनस का वन हो जाएगा, माइनस का वन बट्टा में हमारा ये टू चला जाएगा, यानी एक वैल्यू हमारा क्या हो जाएगा माइनस वन बटा टू हो जाएगा। अब देखिए हमसे पूछ क्या रहा है, हमसे जो पूछ रहा है x into y into z, हमसे पूछ रहा है x into y into z, यानी हम इसे क्या लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं x into x into x लिख सकते हैं, यानी ये हमारा क्या हो जाएगा x का क्यूब हो जाएगा। अब देखिए हम यहाँ मान पुट करेंगे, अगर हम एक बार वन पुट करेंगे तो हमारा आंसर क्या निकल के आएगा, एक बार हम वन का स्क्वायर कर, वन का क्यूब करेंगे तो हमारा आंसर क्या निकल के आ जाएगा, वन निकल के आ जाएगा। और एक बार हम माइनस वन बटा टू का अगर क्यूब करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, माइनस वन बटा आठ हो जाएगा। यानी हमारा दो आंसर होगा, पहला आंसर वन होगा और दूसरा आंसर माइनस वन बटा एट होगा। यानी हमारा ऑप्शन कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि x square plus y square equal to z plus one, z square plus x square equal to y plus one, z square plus y square equal to x plus one. तो हमसे पूछ रहा है कि x y z equal to क्या होगा।
देखिए हमने क्या किया, हमने जो है यहाँ x equal to y equal to z मान लिया। अब देखिए हम किसी भी एक equation को लेके हम यहाँ बनाएंगे, यानी हमने पहला equation ले लिया, हम यहाँ जो है y के जगह भी x पुट कर लेंगे और z के जगह भी x पुट कर लेंगे, यानी हमारा क्या हो जाएगा, x square plus x square equal to x plus one हो जाएगा। अब देखिए हम इसे ऐड करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा। और x को अगर हम इस साइड लेके आएंगे, यहाँ अगर हमारा प्लस का है तो इस साइड आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। वन भी हमारा इस साइड प्लस का है तो हम इस साइड लेके आएंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस का वन हो जाएगा। अब देखिए ये जो है एक हमारा क्या बन गया, द्विघात समीकरण बन गया। हम इसे क्या लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं अगर टू माइनस का टू एक्स लिख लें और एक प्लस का एक्स लिख लें, यानी हम इसे ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस एक्स होगा। यानी हम इसे ऐसे लिख सकते हैं two x square minus two x plus x equal to x minus one equal to zero. अब देखिए हम यहाँ से क्या कॉमन ले सकते हैं, अगर हम यहाँ से टू एक्स कॉमन लेंगे तो अंदर क्या बच जाएगा, यहाँ यहाँ हमारा एक्स बच जाएगा और यहाँ क्या बच जाएगा, माइनस वन बच जाएगा। प्लस अगर हम यहाँ से वन कॉमन ले लें तो यहाँ क्या हो जाएगा, यहाँ हमारा हो जाएगा एक्स माइनस वन हो जाएगा इक्वल टू जीरो। अब देखिए इस पूरे equation से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, यहाँ से हम एक्स माइनस वन और एक्स माइनस वन कॉमन ले सकते हैं। एक्स माइनस वन हमने कॉमन ले लिया, यानी अंदर क्या बच गया, टू एक्स प्लस का वन बच गया इक्वल टू जीरो। अब देखिए यहाँ से हमारा x का दो वैल्यू निकल के आएगा, पहला हमारा क्या निकल के आया x इक्वल टू वन और दूसरा हमारा क्या निकल के आ जाएगा, x equal to minus one बटा टू निकल के आ जाएगा। अब देखिए हमसे क्या पूछ रहा था, हमसे पूछ रहा था कि x into y into z equal to क्या होगा। अब देखिए हमसे ये पूछ रहा है, अब हम यहाँ y की जगह भी x रख सकते हैं, z की जगह भी x रख सकते हैं, यानी हमारा क्या हो गया x into x into x, यानी x क्यू हमें चाहिए। अब हमें x का वैल्यू पता है कि एक वैल्यू क्या है वन है और दूसरा वैल्यू माइनस वन बटा टू है, और हमें x क्यू चाहिए, यानी एक बार हम x के जगह वन रखेंगे तो हमारा आंसर क्या निकल के आएगा, वन निकल के आएगा, और एक बार x के जगह माइनस वन बटा टू रखेंगे तो दूसरा हमारा आंसर क्या निकल के आया, माइनस वन बटा एट, यानी हमारा ऑप्शन कौन सा सही होगा, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया कि यदि x into y plus y into z plus z into x equal to one, तो हमसे पूछ रहा है कि x प्लस वाई बटा one minus x into y plus y plus z बटा one minus y into z plus z plus x बटा one minus z into x equal to क्या होगा। देखिए हम क्या करते हैं, इस equation में हम जो है इस equation में x equal to y equal to z put कर लेते हैं। अब देखिए हम यहाँ इस equation में पुट करेंगे, यानी y के जगह x रख लेंगे, z के जगह भी x रख लेंगे, यानी हम इसे क्या लिख सकते हैं, x into x plus x into x plus x into x equal to one लिख सकते हैं। यानी ये हमारा क्या हो जाएगा, यहां से हमारा हो जाएगा x square plus x square plus x square equal to one, यानी हम इसे क्या लिख सकते हैं, three x square equal to one. अब देखिए जो हमें निकालना है, हम वहाँ जो है y के जगह x रख लेते हैं और z के जगह x रख लेते हैं। अब देखिए यहाँ y के जगह हम x रखेंगे और यहाँ z और y के जगह x रख लेंगे, यानी ये तीनों हमारा क्या निकल के आ जाएगा, बराबर निकल के आ जाएगा। यानी हम यहाँ से इसे लिख सकते हैं three into three into x plus x बटा one minus x into x, हम इसे ऐसे लिख सकते हैं। यानी ये हमारा यहाँ से हो जाएगा थ्री इंटू ये क्या हो जाएगा टू एक्स बटा ये हमारा क्या हो जाएगा वन माइनस एक्स स्क्वायर। अब देखिए यहाँ हमारा क्या निकल के आया, three x square equal to one निकल के आया है। तो हम यहाँ वन के जगह थ्री एक्स स्क्वायर पुट कर सकते हैं, यानी हम यहाँ वन के जगह थ्री इंटू टू एक्स, ये हमारा क्या हो जाएगा three x square minus x square. अब देखिए थ्री एक्स स्क्वायर में से माइनस का एक्स स्क्वायर जाएगा, यानी हम इसे क्या लिख सकते हैं थ्री इंटू टू एक्स बटा टू एक्स स्क्वायर। अब देखिए यहाँ से हमारा टू से टू कट जाएगा, एक एक्स से हमारा एक एक्स कट जाएगा, यानी यहाँ हमारा क्या बचा थ्री बटा एक्स बचा, यहाँ हमारा क्या बचा थ्री बटा एक्स। अब देखिए हमारा थ्री बटा एक्स बचा, हम इसे और क्या लिख सकते हैं। देखिए अगर हम यहाँ से थ्री का वैल्यू निकालेंगे तो यहाँ से हम थ्री बराबर क्या लिख सकते हैं, हम यहाँ से थ्री बराबर लिख सकते हैं वन बटा एक्स स्क्वायर। हम यहाँ से थ्री बराबर क्या लिख सकते हैं, वन बटा एक्स स्क्वायर लिख सकते हैं। अगर हम थ्री के जगह वन बटा एक्स स्क्वायर पुट करें, यानी हम इसे लिख सकते हैं वन बटा एक्स स्क्वायर बटा एक्स हो जाएगा, यानी हम इसे क्या लिख सकते हैं वन बटा एक्स क्यू लिख सकते हैं। हम इसे क्या लिख सकते हैं वन बटा एक्स क्यू लिख सकते हैं। अब देखिए हमने क्या मान के रखा था x equal to y equal to z, यानी हम यहां से लिख सकते हैं वन बटा x into x into x, यानी हम इसे क्या लिख सकते हैं वन बटा एक्स वाई जेड। हमारा क्या निकल के आ जाएगा वन बटा एक्स वाई जेड, यानी ऑप्शन कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा हमारा सही आंसर। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है कि यदि x into y plus y into z plus z into x equal to one, तो हमसे पूछ रहा है कि x प्लस वाई बटा one minus x into y plus y plus z बटा one minus y into z plus z plus x बटा one minus z into x equal to क्या होगा।
तो देखिए हमने क्या किया, इस इक्वेशन में x equal to y equal to z मान लिया। हमने जो है इस इक्वेशन में x equal to y equal to z मान लिया। अब देखिए यहाँ y के जगह भी हम x पुट करेंगे और z के जगह भी x पुट करेंगे, तो हमारा क्या हो जाएगा, x इंटू एक्स हो जाएगा plus x into x plus x into x equal to one हो जाएगा। यानी ये हमारा क्या हो गया, x square plus x square plus x square equal to one. यानी हम इसे क्या लिख सकते हैं, three x square equal to one लिख सकते हैं। अब देखिए हमें जो निकालना था हम उसमें y और z की जगह x रखेंगे, यानी ये हमारा क्या हो जाएगा, ये जो हो जाएगा y और z के जगह x रखेंगे, यानी ये हो जाएगा x प्लस x बटा one minus x into x. और हम तीनों जगह y और z के जगह x रखेंगे, यानी ये तीनों हमारा क्या निकल के आ जाएगा, बराबर निकल के आ जाएगा। तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं three into x plus x बटा one minus x into x, यानी यहाँ से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, x प्लस एक्स करेंगे हमारा क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। Three into two x, two x बटा वन, ये हमारा x इंटू एक्स क्या हो जाएगा, वन माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ हम वन के जगह क्या रख सकते हैं, हमारा क्या निकल के आया था three x square equal to one, तो हम इस वन के जगह इस थ्री एक्स को रख सकते हैं, इस वन के जगह हम थ्री एक्स स्क्वायर रख सकते हैं, यानी वन के जगह हमने थ्री एक्स स्क्वायर रखा, यहाँ से हमारा क्या निकल के आएगा थ्री इंटू टू एक्स बटा three x square minus x square. अब थ्री एक्स स्क्वायर में से माइनस एक्स स्क्वायर करेंगे हमारा क्या बच जाएगा टू एक्स स्क्वायर, यानी यहाँ से हमारा क्या हो गया थ्री इंटू टू एक्स बटा टू एक्स स्क्वायर। अब देखिए टू से टू कट जाएगा और एक एक्स से एक्स एक्स, एक्स कट जाएगा, यानी हमारा क्या बच गया थ्री बटा एक्स बच गया। अब देखिए यहाँ हमारा जो थ्री बटा एक्स बच गया, हम इसे और क्या लिख सकते हैं, देखिए अगर हम यहाँ से थ्री इक्वल टू निकाल लें, यहाँ से अगर हम थ्री इक्वल टू निकालें तो क्या हो जाएगा, ये वन बटा एक्स स्क्वायर हो जाएगा, यानी इस थ्री के जगह हम वन बटा एक्स स्क्वायर पुट कर सकते हैं, यानी हम इसे लिख सकते हैं वन बटा एक्स स्क्वायर बटा हमारा क्या हो जाएगा एक्स हो जाएगा, यानी ये हमारा क्या हो जाएगा वन बटा एक्स के पावर क्यू हो जाएगा, एक्स के पावर थ्री हो जाएगा। अब देखिए एक्स के पावर थ्री हो गया, अब हम इसे क्या लिख सकते हैं वन बटा x into x into x लिख सकते हैं, और हमने क्या मान के रखा था x equal to y equal to z, यानी हम यहाँ से क्या लिख सकते हैं वन बटा x into y into z लिख सकते हैं, जो हमारा क्या दिया हुआ है ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ था, यानी हमारा आंसर सही कौन सा हो जाएगा, हमारा जो आंसर सही हो जाएगा ऑप्शन डी हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया कि x plus one into x plus two plus one बटा x into x minus one equal to zero, तो हमसे पूछ रहा है कि x square plus x minus five equal to क्या होगा। देखिए हमें जो इक्वेशन दिया हुआ है हम इसे क्या करते हैं ऐड कर लेते हैं। सबसे पहले हम इसे ऐड करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा x plus one into x plus two गुने हमारा क्या हो जाएगा, x into x minus one plus का वन और बटे में हमारा क्या हो जाएगा, x into x minus one equal to zero. अब देखिए हम यहाँ से क्रॉस गुना करेंगे, यानी x into x minus one से अगर हम जीरो में गुना करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और यहाँ जो है हम अगर x प्लस वन में अगर x से गुना कर लें और x प्लस टू में x माइनस वन से गुना कर लें तो देखिए यहाँ हमारा क्या हो जाएगा, अगर x से गुना करेंगे x प्लस वन में यानी x स्क्वायर प्लस का हमारा क्या हो जाएगा, x हो जाएगा। और यहाँ हम गुना कर लेते हैं, अगर x से हम x माइनस वन में गुना करेंगे तो ये हो जाएगा x square minus x plus हम टू से करेंगे तो क्या हो जाएगा, two x minus two plus one equal to zero. अब देखिए हम इसे क्या लिख सकते हैं, इसे लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर प्लस एक्स, ये हमारा क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर, अगर हम ये है एक्स है माइनस का एक्स है और ये क्या है प्लस का टू एक्स है, यानी ये क्या हो जाएगा plus x minus two plus one equal to zero. अब देखिए हम इसे अगर ए मान लें, हम इसे ए मान लें तो हमारा इक्वेशन क्या हो जाएगा यहाँ से ए इंटू ये हमारा क्या हो जाएगा, यहाँ भी हम इस पूरे को ए मान लेंगे, a minus two plus one equal to zero. अब देखिए हम इसमें अंदर ए से गुना करेंगे तो ये हमारा क्या हो जाएगा, a square minus two a plus one equal to zero. अब देखिए यहां से हम क्या लिख सकते हैं, इसे हम इसे लिख सकते हैं a square minus two a into one plus one का स्क्वायर इक्वल टू जीरो लिख सकते हैं। यानी यहां से हमारा क्या निकल के आ जाएगा, यहां से निकल के आ जाएगा ए माइनस वन का whole square equal to zero, यानी हमारा क्या हो जाएगा a minus one equal to zero, यानी ए बराबर क्या हो जाएगा, ए बराबर वन हो जाएगा। अब देखिए हमने ए किसको माना था, हमने जो ए किसे माना था, ए जो माना था एक्स स्क्वायर प्लस एक्स को ए माना था, यानी हम इसे लिख सकते हैं x square plus x equal to one लिख सकते हैं, x square plus x equal to one लिख सकते हैं। अब देखिए हम इसमें पुट कर लेंगे, हमसे जो पूछ रहा था हम इसमें पुट कर लेंगे, यानी हमारा क्या हो जाएगा x square plus x minus five, यानी हम यहाँ रखेंगे एक्स स्क्वायर प्लस एक्स का वैल्यू, यानी ये क्या हो जाएगा वन माइनस फाइव ये क्या हो जाएगा? माइनस फोर। हमारा आंसर क्या निकल के आएगा? माइनस फोर। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि x plus one into x plus two plus one बटा x into x minus one equal to zero. तो हमसे पूछ रहा है कि x square plus x minus five equal to क्या होगा। देखिए हमने क्या किया, जो हमें सबसे पहले इक्वेशन दिया हुआ है हम इसे ऐड कर लेते हैं। अगर ऐड करेंगे तो हमारा एलसीएम क्या निकल के आएगा, x into x minus one, और यहाँ जो है हमारा क्रॉस गुना हो जाएगा, यानी क्या हो गया, ये हो गया x plus one into x plus two into x into x minus one plus का हमारा क्या हो जाएगा वन इक्वल टू जीरो। अब देखिए अगर हम यहाँ से क्रॉस गुना करेंगे, यानी जीरो में अगर x into x minus one से गुना करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और हम क्या करते हैं, x प्लस वन में x से गुना कर लेते हैं और x प्लस टू से x माइनस वन में गुना कर लेते हैं। तो हम अगर x से x प्लस वन में गुना करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर प्लस का क्या हो जाएगा, x हो जाएगा। और x प्लस टू से x माइनस वन में गुना करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, x से करेंगे तो x square minus x, two से करेंगे तो क्या हो जाएगा टू एक्स माइनस क्या हो जाएगा two plus one equal to zero. अब देखिए हम इसे क्या लिख सकते हैं, x square plus x into x square, ये हमारा क्या हो जाएगा प्लस का टू एक्स है और माइनस का एक्स है, यानी ये क्या हो जाएगा प्लस का x minus two plus one equal to zero. अब देखिए हमने जो है एक्स स्क्वायर प्लस एक्स को ए मान लिया, यानी यहाँ भी हम ए पुट कर सकते हैं और यहाँ भी हम क्या पुट कर सकते हैं, ए पुट कर सकते हैं, minus two plus one equal to zero. अब देखिए हम अंदर अगर ए से गुणा करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, a square minus two a, ये क्या हो जाएगा plus one equal to zero. अब देखिए हम इसे क्या लिख सकते हैं, हम इसे लिख सकते हैं a square minus two a into one plus one का स्क्वायर इक्वल टू जीरो, यानी ये हमारा क्या हो गया, ए, ए माइनस वन का whole square equal to zero हो गया। ये हमारा क्या हो गया, ए माइनस वन का whole square equal to zero. यहां से हमारा क्या हो जाएगा, a minus one equal to zero, यानी ए का वैल्यू क्या निकल के आ गया, वन निकल के आ गया। अब देखिए ए हमने किसके बराबर मान के रखा था, एक्स स्क्वायर प्लस एक्स के बराबर हमने ए मान के रखा था, और हमें जो पूछ रहा है वहां क्या दिया हुआ है, x square plus x minus five. तो अगर हम एक्स स्क्वायर प्लस एक्स का वैल्यू हम यहाँ पुट कर देंगे तो हमारा आंसर निकल के आ जाएगा, यानी हमसे जो पूछ रहा था x square plus x minus five और उसका वैल्यू हमारा क्या निकल के आया है, वन निकल के आया है। तो हम यहाँ वन पुट करेंगे, माइनस का फाइव करेंगे, यानी हमारा क्या आंसर निकल के आया, माइनस का फोर निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया कि यदि a माइनस वन बटा a इक्वल टू बी और b माइनस वन बटा b इक्वल टू ए, जहां a not equal to b, a minus b not equal to zero, तो हमसे पूछ रहा है कि वन बटा a into b equal to क्या होगा।
देखिए हमें यहाँ पे कंडीशन दिया हुआ है, हमें दो जो है यहाँ पे इक्वेशन दिया हुआ है और यहाँ कंडीशन दिया हुआ है कि a not equal to B और a minus B not equal to zero. तो देखिए हम इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं। हमें दो जो इक्वेशन दिया हुआ है, a माइनस वन बटा ए इक्वल टू बी और दूसरा इक्वेशन जो है b माइनस वन बटा बी इक्वल टू ए। अब देखिए हम क्या करते हैं, इन दोनों इक्वेशन को आपस में माइनस करते हैं, इन दोनों इक्वेशन को आपस में माइनस करते हैं। माइनस करेंगे तो नीचे वाले इक्वेशन का हमारा सिंबल चेंज हो जाएगा, यानी यहाँ प्लस है तो माइनस हो जाएगा, माइनस है तो प्लस हो जाएगा, यहाँ हमारा क्या है प्लस है तो माइनस हो जाएगा। अब देखिए ये हमारा क्या हो जाएगा, a minus B, a minus B minus one बटा ए प्लस वन बटा बी, ये हमारा क्या हो जाएगा b माइनस ए, ये हमारा क्या हो गया b माइनस ए। अब देखिए हम यहां से लिख सकते हैं a माइनस बी ब्रैकेट के अंदर लिख लें और हम यहां से लिख लें प्लस वन बटा b माइनस वन बटा ए, और यहां से हम माइनस कॉमन ले लें, यानी माइनस कॉमन ले लेंगे तो ये क्या हो जाएगा a माइनस बी हो जाएगा। अब देखिए इन दोनों को अगर हम माइनस करेंगे आपस में तो ये हमारा क्या हो जाएगा a माइनस बी प्लस ये हमारा क्या हो जाएगा बट्टे में हो जाएगा ए बी, और ये क्या हो जाएगा a minus B equal to minus A minus B. अब देखिए हम यहां से क्या करते हैं, इस साइड से अगर हम कॉमन ले सकते हैं यहां से ए माइनस बी, हम यहां से क्या कॉमन ले सकते हैं ए माइनस बी कॉमन ले सकते हैं, यानी ये हमारा हो जाएगा ए माइनस बी अगर हम कॉमन ले लेंगे तो अंदर क्या बच जाएगा, यहां हमारा वन बच जाएगा, वन प्लस और यहां क्या बच जाएगा वन बटा ए बी बच जाएगा, यहां क्या बच जाएगा वन बटा ए बी, और इस साइड हमारा क्या है माइनस ए माइनस बी। अब देखिए यहां से हमारा ए बी से ए बी कट जाएगा, minus A B, A minus B से ए माइनस बी हमारा कट जाएगा, यानी यहां हमारा बचा क्या वन प्लस वन बटा A B equal to minus one. अगर हम इस वन को उस साइड लेके जाएंगे यानी हमारा क्या हो जाएगा वन बटा A B equal to minus one minus one, यानी हमारा वन बटा ए बी क्या निकल के आ जाएगा माइनस टू। हमें क्या निकालना था वन बटा ए बी निकालना था, हमारा वन बटा ए बी क्या निकल के आ गया माइनस टू निकल के आ गया। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया है, हमें क्वेश्चन में दिया है कि यदि ए माइनस वन बटा ए इक्वल टू बी और हमें क्या दिया है कि बी माइनस वन बटा बी इक्वल टू ए, जहां a not equal to b, a minus b not equal to zero. तो हमसे पूछ रहा है कि वन बटा ए बी इक्वल टू क्या होगा। देखिए हमें जो है यहाँ कंडीशन दिया हो कि ए बी के बराबर नहीं है, ए जो है बी के बराबर नहीं है, तो हम इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। हमें जो है दो equation दिया हुआ है, तो हम क्या करते हैं इन दोनों equation को आपस में माइनस कर लेते हैं। हम माइनस करेंगे तो नीचे वाले equation का हमारा सिंबल चेंज हो जाएगा, यानी यहाँ क्या हो गया, प्लस है तो माइनस हो गया, माइनस है तो प्लस हो गया, यहाँ हमारा प्लस है तो माइनस हो गया। अब माइनस करेंगे तो ए माइनस बी होगा, उसके बाद क्या है हमारा माइनस वन बटा ए प्लस हमारा क्या हो जाएगा वन बटा बी इक्वल टू क्या हो जाएगा बी माइनस ए हो जाएगा। अब देखिए हम यहाँ से इसे एक ब्रैकेट के अंदर रख लेते हैं, उसके बाद हम प्लस वन बटा बी माइनस का हमारा क्या हो जाएगा वन बटा ए इक्वल टू, अगर हम यहाँ से माइनस कॉमन ले लें तो हमारा क्या हो जाएगा, अगर हम माइनस कॉमन ले लेंगे तो हमारा हो जाएगा ए माइनस बी हो जाएगा। अब देखिए हम इन दोनों को आपस में माइनस करते हैं, अगर इन दोनों को माइनस करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा ए माइनस बी बट्टा क्या हो जाएगा ए बी हो जाएगा। अब देखिए हमारा जो निकल के आ गया ए माइनस बी एक ब्रैकेट के अंदर प्लस ए माइनस बी बटा A B equal to minus A minus B. अब देखिए हम यहाँ से लेफ्ट साइड से हम क्या कॉमन ले सकते हैं, हम यहाँ से ए माइनस बी कॉमन ले सकते हैं पूरे के पूरे। अगर ए माइनस बी कॉमन लेंगे तो अंदर हमारा क्या बचेगा, यहाँ हमारा वन बच जाएगा प्लस वन बटा ए बी बच जाएगा, और दूसरे साइड हमारा क्या है माइनस ब्रैकेट के अंदर ए माइनस बी है, यहाँ से हमारा ए माइनस बी से ए माइनस बी कट जाएगा, यानी बच क्या गया वन प्लस वन बटा A B equal to minus one. अब देखिए इस वन को हम उस साइड लेके जाएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा माइनस का वन हो जाएगा, यानी वन बटा ए बी इक्वल टू क्या निकल के आ गया माइनस टू, यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया माइनस टू निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है कि a plus b plus c equal to seven, और दूसरा हमारा equation दिया हुआ है वन बटा ए प्लस वन बटा बी प्लस वन बटा सी इक्वल टू थ्री। तो हमसे पूछ रहा है कि ए बटा बी प्लस बी बटा ए प्लस सी बटा ए प्लस ए बटा सी प्लस सी बटा ए प्लस ए बटा सी इक्वल टू क्या होगा। अब देखिए हम इसे कैसे सॉल्व कर सकते हैं, हम क्या करते हैं इन दोनों equation को आपस में गुना कर लेते हैं। अगर हम इन दोनों equation को आपस में गुना करेंगे तो हमारा यहां से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा a plus b plus c into हमारा क्या हो जाएगा वन बटा ए प्लस वन बटा बी प्लस वन बटा सी, और हमारा राइट साइड क्या हो जाएगा सेवन इंटू थ्री। अब देखिए हम गुना कर लेते हैं, अगर हम सबसे पहले ए से गुना करेंगे, ए से गुना करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा ए बटा ए प्लस ए बटा बी प्लस ए बटा सी, प्लस हम बी से गुना करेंगे क्या होगा, बी बटा ए प्लस बी बटा बी प्लस बी बटा सी प्लस हम सी से गुना करेंगे तो क्या होगा, सी बटा ए प्लस सी बटा बी प्लस सी बटा सी इक्वल टू सात में तीन से गुना करेंगे कितना हो जाएगा, इक्कीस। अब देखिए यहाँ ए बटा ए से हमारा कट जाएगा, बी बटा बी से कट जाएगा और सी बटा सी से कट जाएगा। यानी यहाँ से हमारा क्या निकल के आ गया, यहाँ से हमारा निकल के आ गया, यहाँ से हमारा निकल के आ गया, ये हमारा हो गया वन प्लस ए बटा बी प्लस ए बटा सी प्लस बी बटा A plus one plus B बटा सी प्लस सी बटा ए प्लस सी बटा B plus one equal to twenty one. अब देखिए हमसे पूछ क्या रहा था, हमसे पूछ रहा था ए बटा बी, हमसे पूछ रहा था ए बटा बी, ए बटा बी प्लस दूसरा कौन सा पूछ रहा है, बी बटा ए, बी बटा ए, बी बटा ए प्लस हमसे क्या पूछ रहा है, सी बटा ए, सी बटा ए प्लस बी बटा सी, बी बटा सी प्लस बी बटा सी प्लस सी बटा ए, सी बटा ए प्लस ए बटा सी, ए बटा सी इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा, हम one plus one plus one करेंगे कितना हो जाएगा, थ्री, उस साइड लेके जाएंगे क्या हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, यानी ट्वेंटी वन माइनस थ्री, यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, अठारह। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, अठारह निकल के आ गया। इक्कीस में से तीन माइनस करेंगे हमारा कितना आंसर निकल के आ गया, अठारह निकल के आ गया। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है कि a plus B plus C equal to seven, दूसरा equation है वन बटा ए प्लस वन बटा बी प्लस वन बटा सी इक्वल टू थ्री। तो हमसे पूछ रहा है कि ए बटा बी प्लस बी बटा ए प्लस सी बटा ए प्लस बी बटा सी प्लस सी बटा ए प्लस ए बटा सी इक्वल टू क्या होगा। तो देखिए अगर हम इन दोनों equation में गुना कर ले तो हमारा ये चीज़ निकल के आ जाएगा। हम इन दोनों equation में अगर गुना कर लें तो गुना करेंगे तो क्या होगा, लेफ्ट साइड से लेफ्ट साइड गुना हो जाएगा और राइट साइड से राइट साइड गुना हो जाएगा। यानी हमारा क्या हो गया, a plus B plus C into one बटा ए प्लस वन बटा बी प्लस वन बटा सी इक्वल टू क्या हो जाएगा, सेवन इंटू थ्री। अब देखिए हम यहाँ गुना करेंगे तो एक बार ए से गुना करेंगे इस पूरे में तो हमारा क्या हो जाएगा, ए बटा ए प्लस ए बटा बी प्लस ए बटा सी हो जाएगा। उसके बाद हम बी से गुना करेंगे तो क्या होगा, बी बटा ए प्लस बी बटा बी प्लस बी बटा सी। उसके बाद सी से गुना करेंगे तो हमारा क्या होगा, सी से गुना करेंगे तो हमारा होगा सी बटा ए प्लस सी बटा बी प्लस सी बटा सी इक्वल टू सात में तीन से गुना करेंगे कितना हो गया, इक्कीस हो गया। अब देखिए यहाँ ए बटा ए है हमारा कट जाएगा, बी बटा बी है हमारा कट जाएगा, सी बटा सी है कट जाएगा, वन आ जाएगा हमारा। यानी यहाँ से हमारा क्या आ गया, वन प्लस ए बटा बी प्लस ए बटा सी प्लस बी बटा ए प्लस वन प्लस बी बटा सी प्लस सी बटा ए प्लस सी बटा B plus one equal to twenty one. अब देखिए हमें क्या चाहिए था, हमें चाहिए था ए बटा बी, यानी ए बटा बी हो गया, बी बटा ए, बी बटा ए प्लस हमें चाहिए था सी बटा ए, यानी हमें क्या चाहिए सी बटा ए प्लस बी बटा सी, बी बटा सी, बी बटा सी प्लस हमें क्या चाहिए सी बटा ए, सी बटा ए प्लस हमें चाहिए ए बटा सी, ए बटा सी, और हम इसे one plus one plus one करेंगे कितना हो जाएगा थ्री हो जाएगा, उस साइड लेके जाएंगे यानी ट्वेंटी वन में से थ्री माइनस होगा, हमारा कितना आ गया एट्टीन निकल के आ गया। हमारा आंसर क्या निकल के आ गया अठारह निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया हुआ है कि c प्लस वन बटा सी इक्वल टू सेवन, तो हमसे पूछ रहा है कि c प्लस वन बटा c minus seven equal to क्या होगा। देखिए हमें यहाँ क्या दिया हुआ है, यहाँ दिया हुआ है सी वन बटा सी माइनस सेवन दिया हुआ है। तो देखिए हमें जो इक्वेशन दिया हुआ है, हमें जो इक्वेशन दिया है c प्लस वन बटा सी इक्वल टू सेवन, तो हम क्या करते हैं यहां से c हम सेवन को इस साइड लेके आएंगे यानी c माइनस सेवन हो जाएगा, और ये वन बटा सी को अगर हम उस साइड लेके जाएंगे ये हमारा क्या होगा माइनस का वन बटा सी। अगर देखिए हम यहां से ये लिखें वन बटा c minus seven equal to हमारा क्या हो जाएगा वन बटा माइनस वन बटा सी हो जाएगा, यानी हम यहां से लिख सकते हैं वन बटा c minus seven equal to ये हमारा सी ऊपर चला जाएगा यानी क्या हो जाएगा माइनस सी हो जाएगा। अब देखिए हमसे क्या पूछ रहा है, हमसे पूछ रहा है c प्लस वन बटा सी माइनस सेवन। अब देखिए हम c माइनस सेवन के जगह क्या पुट कर सकते हैं, माइनस सी पुट कर सकते हैं, यानी c minus c equal to हमारा क्या हो जाएगा जीरो हो जाएगा, यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया जीरो निकल के आ गया। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ है c प्लस वन बटा सी इक्वल टू सेवन, तो हमसे पूछ रहा है कि c प्लस वन बटा c minus seven equal to क्या होगा। देखिए हमसे यहाँ क्या पूछ रहा है, यहाँ जो हमें दिया हुआ है कि वन बटा सी माइनस सेवन दिया हुआ है और हमें जो इक्वेशन दिया हुआ है c प्लस वन बटा सी इक्वल टू सेवन दिया हुआ है, तो हम क्या करते हैं इस सेवन को इस साइड लेके आएंगे यानी c माइनस सेवन हो जाएगा इक्वल टू, अगर हम वन बटा सी को उस साइड लेके जाएंगे ये क्या हो जाएगा माइनस का वन बटा सी हो जाएगा। अब देखिए हमें यहाँ क्या चाहिए वन बटा सी माइनस सेवन चाहिए, तो हम क्या कर लेते हैं यहाँ वन बटा इस पूरे इक्वेशन को हम बट्टे में लेके चले जाते हैं, यानी वन बटा क्या हो जाएगा सी माइनस सेवन हो जाएगा इक्वल टू, अगर हम इसको वन बट्टे में ले जाएंगे ये क्या हो जाएगा वन बटा माइनस वन बटा सी हो जाएगा। अब देखिए ये सी जो है हमारा ऊपर चला जाएगा, यानी यहाँ से हमारा क्या निकल के आ गया वन बटा c minus seven equal to ये हमारा क्या हो जाएगा माइनस सी हो जाएगा। अब देखिए हमसे जो पूछ रहा है, हमसे क्या पूछ रहा है सी प्लस वन बटा सी माइनस सेवन, हमारा यहाँ वन बटा सी माइनस सेवन क्या निकल के आया माइनस सी निकल के आया है, तो हम यहाँ वन बटा सी माइनस सेवन का वैल्यू पुट करेंगे, ये हमारा क्या हो गया c minus c यानी कितना हमारा आंसर निकल के आ गया, जीरो निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए हमारा क्वेश्चन क्या दिया हुआ है, हमारा क्वेश्चन दिया है कि a plus B plus C equal to zero, तो हमसे पूछ रहा है वन बटा a plus B into B plus C plus one बटा B plus C into C plus A plus one बटा C plus A into A plus B equal to क्या होगा। देखिए हमें क्या दिया हुआ है, हमें जो दिया हुआ है A plus B plus C equal to zero दिया हुआ है। अब देखिए यहां हमें क्या दिया हुआ है, ए प्लस बी एक बार बी प्लस सी, उसके बाद हमें क्या दिया हुआ है, सी प्लस ए दिया हुआ है। तो हम यहां से A plus B, B plus C और सी प्लस ए निकाल सकते हैं। अगर हम यहां से ए प्लस बी निकालेंगे, ए प्लस बी निकालेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, यानी हम सी को उस साइड लेके जाएंगे, माइनस का सी हो जाएगा। अगर हम यहां से बी प्लस सी निकालेंगे, बी प्लस सी निकालेंगे तो क्या होगा, माइनस का ए होगा। अगर हम यहां से सी प्लस ए निकालेंगे, सी प्लस ए निकालेंगे तो हमारा क्या होगा, माइनस का बी होगा। अब देखिए हम इस इक्वेशन में जो हमसे पूछ रहा है हम इसमें पुट करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा वन बटा, अगर a plus बी हमारा दिया हुआ है तो a plus बी बराबर क्या है, minus C, minus C into हमारा क्या हो जाएगा b plus C, b plus C क्या है, minus A, minus A plus ये हमारा क्या है b plus C, b plus C क्या है, b प्लस सी जो है माइनस ए है, और ये हमारा क्या है, ये जो है माइनस ए, और ये हमारा क्या है सी प्लस ए जो है minus B, minus B plus ये हमारा क्या है, ये जो है सी प्लस ए है, यानी वन बटा माइनस बी, और ये हमारा क्या हो जाएगा A plus B minus C हो जाएगा, माइनस सी। अब देखिए हम यहां गुना करेंगे, ये हमारा क्या हो जाएगा वन बटा माइनस सी और माइनस ए में गुना करेंगे क्या होगा, ए सी हो जाएगा, प्लस वन बटा ये क्या हो जाएगा ए बी प्लस वन बटा बी सी, हमारा क्या होगा प्लस वन बटा ए बी प्लस वन बटा बी सी। अब देखिए हम इसे ऐड करते हैं, हम इसे ऐड करेंगे यानी हमारा क्या हो जाएगा एलसीएम, यहां अगर हम इसे ऐड करेंगे तो हमारा एलसीएम क्या हो जाएगा A into B into C हो जाएगा। अगर हम इसे ऐड करेंगे तो हमारा एलसीएम क्या होगा A into B into C. अब देखिए यहाँ हमारा क्या है ए सी है, यानी यहाँ क्या हो जाएगा बी हो जाएगा, प्लस यहाँ हमारा क्या है, यहाँ जो है, यहाँ हमारा क्या है ए बी है, यानी यहाँ हमारा क्या हो जाएगा प्लस सी हो जाएगा, प्लस यहाँ हमारा क्या है बी सी है, बी सी है, यानी यहाँ हमारा क्या, क्या हो जाएगा प्लस ए हो जाएगा। अब देखिए हमारा जो ऊपर में है क्या निकल के आ गया A plus B plus C बटा हमारा क्या है A into B into C. अब देखिए A plus B plus C का वैल्यू तो हमें पता है क्या है, जीरो है, यानी हमारा अगर अंश में जीरो आ गया, अंश में ज़ीरो आ गया तो हमारा पूरा क्या हो जाएगा, पूरा जो हो जाएगा ज़ीरो हो जाएगा, यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया, ज़ीरो निकल के आ गया। चलिए एक बार फिर से क्वेश्चन देख लेते हैं। देखिए हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हमें दिया हुआ कि a plus B plus C equal to zero, तो हमसे पूछ रहा है कि वन बटा A plus B into B plus C plus one बटा B plus C into C plus A plus one बटा C plus A into A plus B equal to क्या होगा। देखिए हमें क्या दिया हुआ है, हमें जो दिया हुआ है A plus B plus C equal to zero दिया हुआ है और हमसे ये पूछ रहा है, यानी यहाँ एक बार ए प्लस बी है, बी प्लस सी है और हमारा क्या है सी प्लस ए है। तो हम यहाँ से A plus B, B plus C और सी प्लस ए निकालते हैं। देखिए ए प्लस बी निकालेंगे तो हमारा क्या होगा, यानी सी को हम उस साइड ले जाएंगे यानी माइनस का सी हो जाएगा। बी प्लस सी निकालेंगे यानी ए को हम उस साइड ले जाएंगे तो क्या होगा, माइनस का ए होगा। सी प्लस ए निकालेंगे तो क्या होगा, बी को उस साइड ले जाएंगे यानी माइनस का बी होगा। अब हम यहाँ A plus B, B plus C और सी प्लस ए का वैल्यू पुट कर लेते हैं। हमने पुट कर लिया, हमारा क्या हो गया वन बटा minus C into minus A plus one बटा minus A into minus B plus one बटा minus B into minus C. अब माइनस ए में माइनस, माइनस सी में माइनस ए से गुना करेंगे, हमारा क्या हो जाएगा प्लस का ए सी हो जाएगा, प्लस वन बटा हमारा क्या हो जाएगा माइनस ए में माइनस बी से गुना करेंगे क्या हो जाएगा ए बी हो जाएगा, और हम यहाँ माइनस बी में माइनस सी से गुना करेंगे क्या हो जाएगा वन बटा बी सी हो जाएगा। अब देखिए हम क्या करते हैं, इन दोनों तीनों को जो है आपस में हम ऐड कर लेते हैं, इन तीनों को हम आपस में ऐड कर लेते हैं। अगर आपस में ऐड करेंगे तो हमारा यहाँ एलसीएम क्या हो जाएगा, हमारा यहाँ एलसीएम हो जाएगा A into B into C. अब देखिए यहाँ क्या है ए इंटू सी है, तो हमारा यहाँ ऊपर क्या आ जाएगा बी आ जाएगा, प्लस यहाँ क्या है ए इंटू बी है, यानी यहाँ क्या नहीं है सी है, यानी ऊपर हमारा सी आ जाएगा। यहाँ हमारा क्या है बी इंटू सी है, यानी बी इंटू सी है, यानी ऊपर हमारा क्या आ जाएगा ए आ जाएगा। यानी यहाँ से हमारा निकल के आ गया A plus B plus C बटा हमारा क्या हो जाएगा A into B into C. अब देखिए A plus B plus C का वैल्यू तो हमें दिया हुआ है क्वेश्चन में, क्या दिया हुआ है जीरो दिया हुआ है, यानी जीरो बटा A into B into C, यानी अगर अंश में हमारा जीरो है तो पूरा हमारा क्या निकल के आ जाएगा जीरो निकल के आ जाएगा, यानी हमारा आंसर क्या निकल के आ गया जीरो निकल के आ गया। चलिए क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। अगर क्लास अच्छा लगे तो क्लास को लाइक करिएगा, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बाय बाय।